जो मॉर्निंग क्या लग रहा है? ये निके के अलावा किसी को काम करने का मूड नहीं है क्या?
लग ही रहा है ऐसा, थोड़ा संकेतों की कमी पड़ गई है, धीमापन उस हिसाब से पड़ चुका है क्योंकि नतीजे आना अभी शुरू होना बाकी है, कुछ डेटा आना बाकी है, तो तब तक बाजार एक डायरेक्शन की खोज में है और उसी में हम देख रहे हैं कि थोड़ी सुस्ती है।
खोज में।
बट एक्चुअली अगर आप देखें तो पिछले कुछ दिनों से कोई ऐसा बड़ा नेगेटिव बाजार के लिए निकल कर नहीं आया। सारे जो संकेत हैं वो एक तरह से स्टेबल ही हैं और बाजार उसे अब्जॉर्ब भी कर रहा है। अब उसके बीच में आपको थोड़ी वॉलेटिलिटी, थोड़ा उतार चढ़ाव दिखता है, बट अदरवाइज बाजार लार्जली आपके लिए इस समय स्टेबल ही बने हुए हैं। आ, कल के एक्शन की बात करें तो यूएस में हमने देखा पॉजिटिव एक्शन था।
okay Deep, I think आपके ऑडियो में कुछ दिक्कत है।
अच्छा, ओके,
सो ओके, जब तक ये इशू रिजॉल्व होता है तब तक <clears throat> आपको बता देते हैं sgx nifty, उसका मूड मिजाज फिलहाल किस प्रकार का। जैसे हम कह रहे थे कि बिल्कुल फ्लैटिश सा ट्रेड हो रहा है, दीप ने भी अभी अपनी कमेंट्री की शुरुआत की, वो आप तक एक बार फिर से पहुंचाएँगे। लेकिन ये मूड मिजाज सिर्फ ग्लोबल मार्केट का ही नहीं है, <clears throat> हमारा मार्केट थोड़ा सा यहाँ पर प्रेशर झेल रहा था। इंटरेस्टिंग बात ये होगी कि अब ग्लोबल फैक्टर्स का यहाँ पर कितना असर पड़ता है, इन्फ्लेशन के नंबर्स <clears throat> यहाँ पर निकल कर आने हैं। तो दीप, आई सपोज आपके ऑडियो की दिक्कत सुलझ गई है, जरा बताइए क्या कह रहे थे।
सो बेसिकली इन्फ्लेशन के डेटा पर तो हमारी नजर बनी ही हुई है, बट कल थोड़ी इंपॉर्टेंट कमेंट्री आपने फेड की तरफ से आती हुई देखी थी, वो भी मैं आपको बताता हूँ।
ऑफ कोर्स, करेक्ट।
उससे पहले अमेरिकी बाजार बढ़िया एक्शन बना हुआ था। डाउ में आपने देखा करीब आधे परसेंट की तेजी रही और डेज हाई पर डाउ बंद हुआ। थोड़ा उतार चढ़ाव ओपनिंग पार्ट में रहा, बट सेकेंड हाफ में हमने देखा कि अच्छी मूव आई और डेज हाई पर एक सौ पचासी अंक ऊपर डाउ बंद होते दिखा। लगातार तीसरे दिन आपने NASDAQ में तेजी बनती हुई दिखी और एक परसेंट ऊपर आपके लिए NASDAQ था। तो इस साल की शुरुआत आईटी में NASDAQ में एक अच्छे रिबाउंड के साथ होती हुई दिख रही है। इस साल करीब ढाई परसेंट ऊपर आपको NASDAQ दिख रहा है। ऑफकोर्स पिछले साल तैंतीस परसेंट की गिरावट आई थी। ब्रॉडर मार्केट में और अच्छी रैली थी। Russell2000 करीब डेढ़ परसेंट ऊपर हुआ और इस साल साढ़े तीन परसेंट की तेजी Russell2000 में दिखी। तो थोड़ा स्मॉल कैप मिड कैप में भी एक्शन अमेरिकी बाजारों में आपको अच्छा होते हुए दिख रहा है। Amazon यहाँ पर तीन परसेंट की तेजी रही, आ, अच्छे प्रदर्शन रहा। बाकी दिग्गज IT stocks की बात करें, Meta हो, Microsoft हो, Apple हो, Netflix हो, इनमें भी आपने अच्छी खरीदारी देखी है। तो ये लीडरशिप तो दिखाई रहे थे, बट कंज्यूमर stocks में आपको पॉजिटिव एक्शन दिखाए, साथ ही इकोनॉमी से जुड़े सेक्टर्स भी आपको अच्छी परफॉर्मेंस दिखा रहे थे। तो एक तरह से इस साल अब तक एक ब्रॉड बेस्ड पार्टिसिपेशन दिखा है अमेरिकी बाजारों में, लेड बाय आईटी, और वो कल के सेशन में भी आपके लिए विजिबल था। नतीजों के बाद Bed Bath & Beyond, इसमें आपने बड़ी तेजी देखी, करीब तेरह परसेंट भागा है और पोस्ट मार्केट में और भी ऊपर था। दो दिनों में करीब तैंतीस परसेंट की रैली ये काउंटर दिखा चुका है। तो इसकी वजह से बाकी रिटेल stocks भी आपको एक्शन में दिखे। तो थोड़ा थोड़ा stock specific, sector specific action आपको दिख रहा है, बट अदरवाइज ब्रॉड पार्टिसिपेशन अमेरिकी बाजारों में आपको अभी भी दिख रहा है। बॉन्ड यील्ड थोड़ी बड़ी है, थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट के ऊपर दस साल की बॉन्ड यील्ड आपको दिखेगी।
कल फेड चेयरमैन पावल साथ ही कुछ और रीजनल गवर्नर्स के बयान भी आपको आते हुए दिखे। एसेंशियली पावल साहब ने कुछ नया नहीं कहा है, जो अब तक रिसेंट मिनट्स की बात कर लें या उनके रिसेंट बयानों की बात कर लें, फेड पॉलिसी के बाद जो जो उन्होंने कहा है वैसे ही उन्होंने कुछ कहा। महंगाई को काबू लाने के लिए कठोर कदम उठाना जरूरी है। आ, कुछ फैसले ऐसे हो सकते हैं जो अनपॉपुलर रहेंगे, रहेंगे, लोगों को पसंद नहीं आएंगे, पॉलिटिकल एनवायरनमेंट को पसंद नहीं आएंगे, बट फेड को ये फैसले लेना जरूरी है इस समय। साथ ही उन्हें, उन्होंने कहा कि किसी भी अच्छी इकोनॉमी के लिए प्राइस स्टेबिलिटी आना बहुत बहुत जरूरी है, तो वो प्राइस स्टेबिलिटी जब तक नहीं आएगी फेड अपने पॉलिसी स्टांस पर बनी रहेगी। तो उन्होंने ये नहीं कहा कि रेट्स बढ़ाएंगे या कब रोकेंगे या क्या करेंगे, बट इंडिकेशन दे दिया कि इस समय इन्फ्लेशन हमारी प्रायोरिटी है और जब तक ये काबू में नहीं आता तब तक हम अपने पाथ पर बने रहेंगे और अगर कठोर कदम उठाने की जरूरत पड़ी तो वो भी करेंगे। यूरोप में हमने देखा करीब आधे परसेंट तक की गिरावट कल आती हुई दिखी है, थोड़ा सुस्त एक्शन वहां था। कमोडिटी बाजार में भी ठीक ठाक एक्शन है, डॉलर निचले स्तर से थोड़ा रिकवर हुआ है, सोना अभी भी आठ महीने की ऊंचाई पर है 1880 डॉलर के पास, चांदी 24 डॉलर के नीचे है। कच्चे तेल में हमने देखा है लगातार दबाव बना हुआ है, अभी भी 80 के नीचे ही बना हुआ है दबाव। पेट्रोलियम इंडस्ट्री के अनुसार जो साप्ताहिक साप्ताहिक भंडार हैं यूएस के वो चार गुना बढ़े हैं। आज ऑफकोर्स ईआईए की तरफ से जो डेटा आएगा उस पर हमारी नजर रहेगी, बट एसेंशियली ऊपरी स्तरों से हम देख रहे हैं लगातार दबाव बन ही रहा है। बार्कलेज ने भी अपना अनुमान घटाया है, तो कोई ऐसे संकेत नहीं आ रहे हैं कि कच्चा तेल आपके लिए दौड़ता हुआ दिखे। बाकी बेस मेटल्स की बात करें तो कॉपर, एल्यूमिनियम अभी भी आपको बढ़िया एक्शन दिखा रहे हैं।
चलिए, तो ये वो महत्वपूर्ण ट्रिगर्स हैं और डेटा है जिस पर आज हमारा मार्केट रिएक्ट करता हुआ दिखाई दे सकता है। शुक्रिया दीपू, पूरी डिटेल्स दर्शकों के सामने रखने।